हेलो फ्रेंड तो आपके सामने एक और न्यू क्वेश्चंस लेकर आ गए हैं और बेहतरीन क्वेश्चंस है। क्वेश्चन समझ के ही आपको आइडिया मिल जाएगा। चलिए तो इसको सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है? सॉल्व करने के लिए क्या दिया हुआ है वो चीजें थोड़ा सा मैं कलर सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है? ओके, अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन में दिया है कि सिक्स अपन फाइव, ये देखिए सिक्स अपन फाइव और ए और ये फोर, ये एपी के ही है, सीरीज है, ठीक है। इसमें बोला है ए बताओ, ए क्या होगा। तो आपको पता है कि अगर ये ए वन है, ये ए टू है, ये ए थ्री है, तो इसके बेस पे हमारा डी क्या इक्वल होगा, मतलब A minus six upon five equal to four minus A. Clear? Common difference same होते हैं, ये कॉमन डिफरेंट ही तो है। आप यहाँ पे चाहे तो लिख भी सकते हो कॉमन, अगर सॉल्यूशन में पूछे तो कॉमन डिफरेंस ऐसे लिख सकते हो, कॉमन डिफरेंस सेम होते हैं। तो देखिए a minus six upon five, अब देखिए ये माइनस ए इस तरफ आएगा तो क्या होगा, पहले ए तो ये था, ये माइनस ए आया तो प्लस ए, और इधर ये फोर था, ये माइनस सिक्स अपन फाइव इधर आया तो प्लस सिक्स अपन फाइव। अब यहाँ पे देखेंगे ए प्लस ए क्या हो जाएगा, टू ए हो जाता है। और यहाँ पे इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए इसके नीचे वन है, वन फाइव का एलसीएम हो जाता है फाइव, ठीक है। और देखिए वन के टेबल फाइव बार पढ़ेंगे तो आएगा, तो फोर का भी टेबल फाइव बार पढ़ेंगे, फोर फाइव जा ट्वेंटी, और यहाँ फाइव वन जा है तो सिक्स वन जा सिक्स आ जाएगा। अब देखिए आया क्या, अब यहाँ पे देखेंगे तो twenty plus six twenty six divide by five हो गया। अभी यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ए इक्वल टू क्या आ रहा है, अगर यहाँ पे देखेंगे तो a equal to twenty six divided by five, ये टू जो मल्टीपल है वो भी इधर डिवाइड में आ जाएगा। अब देखिए टू वन जा और टू थर्टीन जा, मतलब ए की वैल्यू आपकी क्या आ गई, थर्टीन अपान फाइव, और ऑप्शन कौन सा है यहाँ पर, सी ऑप्शन है, ठीक है। तो इस तरीके से आप सोल्यूशन कर सकते हैं और ऐसे ही क्वेश्चंस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Shailendra Prajapati, धन्यवाद। हेलो फ्रेंड, आपके सामने एक और क्वेश्चंस लेकर आ गए हैं और ये क्वेश्चंस को हम थोड़ा ध्यान से देख लेते हैं। देखिए एक क्वेश्चंस जो दिया हुआ है ना, इस क्वेश्चन को भी कर लेते हैं। अब क्वेश्चन क्या दिया हुआ है वो थोड़ा सा समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। बोला है देखो for an AP 21, 42, 63, 84 dot dot dot, फिर बाद में डैश करके बोला डैश टर्म इज 210। अब डैश टर्म मतलब मान लेते हैं कि ए एन ही क्या है, 210 है, ठीक है। अब इस वाले एपी में देखोगे तो ए आपको दिख रहा है 21, ठीक है। और अगर चाहे तो डी निकाल सकते हैं, देखिए 42 माइनस ट्वेंटी वन करेंगे तो आ गया 21, डी भी मिल गया, ठीक है, ए और डी मिल गया।
और ए एन भी मिल गया तो ए एन का फॉर्मूला लगा दो और एन ही फटा करना है, एंथ टर्म पता करना है तो एन पता करना है तो ए एन का फॉर्मूला लगाएँगे। ए एन इक्वल टू क्या होता है, A plus N minus one into D. अब ए एन में यहाँ पे लग दिए टू हंड्रेड टेन और ए की value twenty one plus N minus one और डी की वैल्यू कितनी है, ट्वेंटी वन ही है। चलिए ये ट्वेंटी वन जो है इस तरफ आएगा तो माइनस होगा, तो टू ट्वेंटी माइनस ट्वेंटी वन, ठीक है, प्लस है तो इधर आएगा माइनस हो जाएगा। यहाँ क्या बचा, n minus one into twenty one. अब ये ट्वेंटी वन माइनस करो, देखो टेन में से वन गया नाइन, यहाँ वन की जगह पे ये जीरो हो गया तो जीरो में से नहीं जाएगा तो एक इधर से लेगा टेन होगा, टेन में से टू गया एट हो गया और यहाँ बचा वन, वन एटी नाइन बचा और यहाँ बचा एन माइनस वन। और ये जो ट्वेंटी वन मल्टीपल है वो इधर क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे। अब डिवाइड करने पे क्या आ रहा है वो लिख लेते हैं। देखिए ट्वेंटी वन डिवाइड करना है, सॉरी, अब ट्वेंटी वन का टेबल में इसको अगर डिवाइड करेंगे तो कितनी बार में जाएगा ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। थोड़ा सा अगर ध्यान देंगे तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा, बहुत ज्यादा हार्ड नहीं है, ठीक है। अब देखिए 29 का अगर मैं टेबल पढ़ूं तो नाइन बार में आएगा, ठीक है, 29 नाइन जा, तो यहाँ से अगर ये कट कर देते हैं तो यहाँ पे आ गया यह नाइन, तो मतलब nine equal to N minus one, minus one इधर आया तो एन की वैल्यू क्या हो गया, टेन हो जाएगा, मतलब टेंथ टर्म। यहाँ पर बी ऑप्शन इधर राइट आंसर। इसी तरीके से आप हमारे क्वेश्चन देखते रहिए। एपी से रिलेटेड क्वेश्चन अभी सीरीज चल रहा है, टोटल हंड्रेड क्वेश्चन है, तो देखते रहिए और अपने आप को बेस्ट बनाते रहिए। धन्यवाद। हेलो फ्रेंड, आपके सामने एक और क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूं जो आपके काम आ सकता है, ठीक है। जैसे देखिए ये क्वेश्चंस में आप देखेंगे तो ए वन दिया हुआ है, देखिए ए वन दिया हुआ है वन और ए एन दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, ट्वेंटी दिया हुआ है, और साथ साथ में एस एन भी दिया हुआ है थ्री नाइनटी नाइन, ठीक है। और एन पता करने के लिए बोल रहा है। आपको ये फॉर्मूला भी पता है कि ए वन और ए एन दिया हो तो एस एन का फॉर्मूला क्या होता है। देखिए ये मैंने बता के रखा था, N upon two in bracket में ए प्लस ए एन, ठीक है। ए मतलब ए वन भी होता है, ठीक है। तो एस एन का एस एन की वैल्यू यहाँ पे थ्री नाइनटी नाइन, यहाँ पे एन हमें पता करना है और यहाँ पे फर्स्ट टर्म जो है वो कितना है, वन है, और लास्ट टर्म कितना है, ट्वेंटी है, ठीक है। अभी ये जो टू है इधर डिवाइड में इधर मल्टीपल हो जाएगा, three ninety nine into two हो गया, और इधर देखिए एन और यहाँ पर कितना हो गया, ट्वेंटी वन हो गया। ये ट्वेंटी वन मल्टीपल है, इधर डिवाइड हो जाएगा, three ninety nine into two divided by twenty one, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लीजिए। देखिए अगर मैं यहाँ पर टेबल पढ़ूं तो आपको आइडिया मिल जाएगा कि कितनी बार में जा सकता है, ठीक है? टेबल, ठीक है? अगर इसको काटेंगे तो आपको आइडिया मिल जाएगा कि कितनी बार में जा सकता है, ठीक है? सिंपल सा फॉर्मूला है। For an AP A one दिया है वन ए एन दिया है ट्वेंटी एस एन दिया है थ्री नाइनटी नाइन तो लॉजिक के हिसाब से तो यही आ रहा है। अब ट्वेंटी वन के टेबल में कट कर लीजिए, देखिए कितनी बार में आ रहा है। मैं अगर आ, इसको अगर कट करूँ तो ये थ्री के टेबल में आता है तो ये भी थ्री के टेबल में आ रहा है। छोटे छोटे से कट करने का कभी भी। देखिए ये थ्री सेवन जा हो रहा है, अभी यहाँ पे देखिए थ्री वन जा, थ्री थ्री जा, ये थ्री थ्री जा, वन थर्टी थ्री। अभी सेवन से कटने का ट्राई करिए, एक बार यहाँ पे लिख लेते हैं पहले, एन इक्वल टू क्या है, one thirty three into two divided by seven. Seven से कट करके देखें, देखिए सेवन वन जा सेवन आएगा, बचेगा सिक्सटी थ्री, मतलब सेवन वन जा और सेवन नाइन जा, और यहाँ टू बचेगा, मतलब नाइनटीन सेवन जा वन थर्टी थ्री होता है। ऐसे टेबल याद रहे तो फटाफट कर सकती हो, ठीक है। अब नाइनटीन टू जा कितना हो गया, थर्टी एट हो गया। तो इस तरीके से भी एन की वैल्यू पता कर सकते हैं। यहाँ ऑप्शन है जो C option is the right answer, ठीक है। इस तरीके से आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं और फाइंड आउट कर सकते हैं। बहुत ही आसान था ये तो। धन्यवाद। हेलो फ्रेंड, आपके सामने एक और न्यू क्वेश्चन आ गया है और इतने क्वेश्चंस मैं करा दूँगा ना कि अगर इसकी प्रैक्टिस अगर करते हैं ना तो एपी से रिलेटेड सारे क्वेश्चंस आपको आसान लगने लग जाएँगे। बहुत ही बेहतरीन तरीके से ये लेकर आया हूँ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सभी, ठीक है। एक एक मार्क्स के लिए सब इंपॉर्टेंट। देखिए ये क्वेश्चन दिया हुआ है, A eighteen minus A fourteen equal to thirty two दिया, डी की वैल्यू पता करना है, डी मतलब कॉमन डिफरेंस। तो देखिए लिख लेते पहले तो A eighteen minus A fourteen equal to दिया है थर्टी टू। अब देखिए ए एटीन को मैं क्या लिखता हूं, ए प्लस सेवनटीन डी, ठीक है। एन की वैल्यू एटीन रखोगे तो एन माइनस वन होता है ना, तो एन माइनस एटीन माइनस वन करोगे सेवनटीन आ जाएगा, डी मल्टीपल में रहता है। और यहाँ पर इसकी वैल्यू क्या आ रही है, A minus thirteen D, fourteen है तो इक्वल टू, ये अभी ब्रैकेट में क्यों लगा है, क्योंकि इसके आगे माइनस है, देखिए इसके आगे माइनस है, इसलिए ये गलतियां बहुत सारे बच्चे करते हैं, इसलिए ध्यान रखें, नहीं तो एक तो माइनस लगा देंगे दूसरा वाला माइनस ही रह जाएगा, ये ध्यान रखें। देखिए इससे ये करेंगे, देखिए ये प्लस होता है, थोड़ी थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, ए प्लस थर्टीन डी होता है। अब देखिए ये माइनस इन दोनों के आगे है तो दोनों माइनस हो जाएंगे, माइनस ए हो गया, माइनस थर्टीन डी हो गया। अब देखिए ए प्लस में था, ए माइनस में कैंसिल, सेवनटीन डी प्लस में ये थर्टीन डी माइनस है, तो सेवनटीन डी में से थर्टीन डी गया, कितना आ जाएगा, फोर डी आ गया, और यहाँ पे है थर्टी टू। अब ये डी के साथ फोर मल्टीपल है तो इधर आ जाएगा, डिवाइड में आ जाएगा, तो डी की वैल्यू फोर से डिवाइड होगा, फोर्टी थर्टी टू डिवाइड करेगा फोर से, तो कितना आ जाएगा, फोर एट जा होता है, तो एट आंसर आ गया। तो यहाँ पर ऑप्शन आपका हो जा रहा है ए, ठीक है, A is the right answer. इसी तरीके के क्वेश्चंस को देखने के लिए हमारे चैनल को फॉलो करें। तो धन्यवाद।
हेलो फ्रेंड, तो आपके सामने लेकर आ गए हैं एक और न्यू क्वेश्चंस, और ये क्वेश्चंस को भी हम देख लेते हैं। बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। देखिए क्या बोला है, a contractor take thousand to dig one metre of well, ठीक है, एक मीटर खुदाई का हजार रुपया देता है, फिर उसके बाद दूसरा मीटर खुदाई करने का एक हजार चालीस रुपया, एंड फॉर थर्ड मीटर एक हजार अस्सी, ऐसे ऐसे बढ़ते हुए आगे की तरफ दे रहा है। और वो कितना खुदाई किया, पचास मीटर, तो उसका टोटल कॉस्ट कितना हुआ वही पूछ रहा है, मतलब सम पूछेगा, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पे आपको समझा देता हूँ, ठीक है, तो आपको बहुत अच्छे से आइडिया भी हो जाएगा, ठीक है। कोई चीज भी आइडिया तब मिलता है हमें ना जब उस चीजों को हम देखते हैं। जैसे ये एपी फॉर्म हो रहा है और किस तरीके से हो रहा है, पहले एक मीटर पे उसने हजार रुपया, फिर उसके बाद से दूसरा मीटर जब हुआ तो वन थाउजेंड फोर्टी रुपी, फिर उसके बाद से वन थाउजेंड एटी रुपीज, फिर dot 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 आगे तक, ठीक है। कहाँ तक खुदाई हुआ है तो आप यहाँ पे एन देखोगे तो पचास मीटर, ठीक है, पचास मीटर तक ना, एक मीटर का इतना, फिर उसके दो मीटर पे इतना, तीन मीटर पे इतना, चार मीटर पे ऐसे करके, ठीक है। पचास मीटर हुआ है मतलब ऐसे कहाँ तक जाएँगे, पचास तक जाएँगे, एक मीटर का, दो मीटर का, तीन मीटर का, चार मीटर का, ऐसे पचास तक जाएगा ना। फिर उसके बाद से आप यहाँ देखोगे तो आपको ए मिल रहा है थाउजेंड, ठीक है, उसके बाद से डी भी मिल रहा है, देखो चालीस चालीस बढ़ रहा है हर बार। तो आपको चाहिए क्या, सम चाहिए, एस एन चाहिए, और इसका फॉर्मूला क्या है, N upon two in bracket में two A plus N minus one into D, ये फॉर्मूला याद रखने का, ठीक है। अब इसमें देखिए एन की वैल्यू दिया है fifty divide by two, two तो है ही है, ए की वैल्यू कितनी है थाउजेंड, थाउजेंड का मल्टीपल हो जाएगा, प्लस एन की वैल्यू है फिफ्टी माइनस वन और डी की वैल्यू कितनी आ रही है फोर्टी। अब इसी को तो सॉल्व करना है। अब यहाँ देखिए फिफ्टी डिवाइड बाय टू कितना हो गया ट्वेंटी फाइव, और यहाँ पे thousand divide by multiple two कितना हो गया टू थाउजेंड, और यहाँ पे forty nine into forty, forty nine हो जाएगा इंटू फोर्टी। अब ये आपको मल्टीप्लिका मल्टीप्लिकेशन आने चाहिए, मल्टीप्लिकेशन का ही खेल है। यहाँ पे देखिए एस फिफ्टी की वैल्यू पता करना है। अब यहाँ पे एस एन था तो ये एस फिफ्टी पता कर रहा है ना, एन की वैल्यू फिफ्टी रख दिया तो। अब यहाँ पे देखिए ये तो ट्वेंटी फाइव है, ठीक है। अब यहाँ पर ये पहले मल्टीपल करके ऐड करना है, ये टू थाउजेंड तो है बट ये मैं मल्टीपल करो, देखिए फोर फोर नाइन या थर्टी सिक्स, पहले एक जीरो लास्ट में तो है ही है, थ्री आया और फोर फोर या सिक्सटीन और थ्री नाइनटीन ये आ गया, ठीक है। अब ऐड करो फिर ट्वेंटी फाइव का मल्टीपल करो, देखिए टू थाउजेंड और ये नाइनटीन हंड्रेड सिक्सटी मतलब थ्री थाउजेंड नाइन हंड्रेड सिक्सटी है, ठीक है। ट्वेंटी फाइव का मल्टीपल करना है, ठीक है। ट्वेंटी फाइव का मल्टीपल में ना एक और शॉर्टकट टेक्निक यहाँ बताऊँ ना तो फटाक से आप कर सकते हो, बहुत ही सिंपल। मैं आपको बताऊँ ना, ये ट्वेंटी फाइव है ना, आप एक काम करो ना, इधर फोर का मल्टीपल कर लो और नीचे भी फोर का, ठीक है।
अब लॉजिक समझिएगा, ये टेक्निक ना आप बिना कैलसी, बिना फटाफट, फटाक से कर लोगे। देखिए ये four into twenty five hundred हो गया और ये जो डिवाइड बाय फोर है ना, इसके भी डिवाइड है तो इससे डिवाइड कर लो। देखिए फोर का जाएगा फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, बचा कितना? वो होता ही है, इसी तरीके का क्वेश्चन दिया रहता है कि आप फटाक से कर सको। अब बचा यहाँ पे थ्री, फिर थर्टी सिक्स हुआ तो फोर नाइन जा थर्टी सिक्स और एक ज़ीरो। अब ये हंड्रेड का नाइन ऐसे मल्टीपल करोगे तो कितना हो गया, ये नाइन नाइन ज़ीरो था और दो ज़ीरो और आगे लग जाएगा, तो इतना टोटल कॉस्ट हो जाएगा। ये शॉर्टकट टेक्निक। अभी इसमें से कौन सा आंसर राइट है? 99 के आगे थ्री ज़ीरो, यही ऑप्शन बी वाला। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। ऐसे शॉर्टकट टेक्निक सीखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हेलो फ्रेंड, आपके सामने एक और क्वेश्चन आ गया और ऐसे क्वेश्चंस भी ज़रूरी है आपको आने चाहिए, ठीक है। बहुत ही सिंपल है। देखिए क्या बोला है, if nth term of an AP is six n minus four then common difference is क्या होगा। कॉमन डिफरेंस पूछ रहा है और देखिए दिया क्या है, ए एन की वैल्यू दिया है सिक्स एन माइनस फोर। अब कॉमन डिफरेंस निकालना है तो देखिए पहले नंबर तो देखिए ए वन निकाल लीजिए। ए वन क्या हो जाएगा, सिक्स एन की जगह पे वन रख दो, माइनस फोर, सिक्स वन जा सिक्स और यहाँ माइनस फोर, कितना आ गया, टू आ गया। ए टू निकाल लो, सिक्स यहाँ two minus four, six two जा कितना हो गया, ट्वेल्व माइनस फोर, कितना आ गया, ट्वेल्व माइनस फोर एट आ गया, ठीक है। इतना निकाल लो सिंपल सी। अगर बोल रहा है एपी का ही टर्म है तो ये निकाल लो ए वन ए टू, और डी इक्वल टू होता क्या है, A two minus A one, ठीक है। ए टू क्या है, एट है, ए वन क्या है, टू है। आपका आंसर क्या आ गया, डी की वैल्यू कितनी आ गई, सिक्स। कौन सा ऑप्शन राइट है, बी ऑप्शन राइट है। माइनस सिक्स पे मत लगा देना, जो आंसर आता है वही चीजें की जाती है, ठीक है। इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हैं। अच्छे क्वेश्चन थे, बेहतरीन क्वेश्चन थे। हेलो फ्रेंड, आपके सामने एक और न्यू क्वेश्चन आ गए और ये क्वेश्चंस भी बहुत ही आसान है, ज्यादा हार्ड नहीं है। बोला है कि the sum of first ten term किसका, ऑफ दिस एपी, इस एपी का क्या होगा, मतलब यहाँ पे एस टेन की बात कर रहा है, ठीक है, पूछ रहा है। तो एन तो आपको पता चल गया कि यहाँ टेन नंबर की बात हो रही है, और इस एपी से अगर आप देखोगे तो आपको ए मिल रहा है कितना, माइनस फाइव, डी मिल जाएगा, क्या हो जाएगा, minus two minus minus five. देखिए A two minus A one, तो यहाँ माइनस टू है और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा फाइव, और देखिए प्लस में से माइनस टू करेंगे, फाइव में से माइनस टू तो थ्री आ जाएगा, और बड़े वाले साइन प्लस है तो डी की वैल्यू भी मिल गया। अब आपको एस टेन पता करना है, तो पहले तो एस एन का फॉर्मूला क्या होता है वो लिखिए, बार बार लिखिए, एन अपन टू ब्रैकेट में two A plus N minus one into D, ठीक है। अब देखिए मुझे चाहिए एस टेन, मतलब एन की जगह मैंने क्या लिखा टेन, तो यहाँ पर भी एन की जगह पर टेन डिवाइड बाई टू, ठीक है। यहाँ पे टू ए की वैल्यू कितनी है माइनस फाइव, ठीक है? प्लस एन की वैल्यू टेन माइनस वन और यहाँ डी की वैल्यू थ्री, ठीक है? चलिए यहाँ पर आ गया ten divide by two five, यहाँ आप देखेंगे प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, टू फाइव जा टेन हो गया। यहाँ बचा नाइन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, ठीक है? अब देखिए प्लस माइनस है तो सब्ट्रैक्ट हो जाएँगे, होंगे ना? तो ट्वेंटी सेवन में से टेन माइनस हुआ तो सेवनटीन, ठीक है? और सेवनटीन फाइव जा क्या होता है? एटी फाइव, तो एटी फाइव कहाँ पे है भाई? फ़र्स्ट वाला यहाँ पर है, तो ये राइट हो जाएगा। तो ऐसे ही क्वेश्चंस हमारे देखने हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हेलो फ्रेंड, आपके सामने एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आ गए हैं और ये किस तरीके का क्वेश्चंस होगा वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है? कैसे इसको सॉल्व करेंगे देखिए, सबसे पहले तो क्वेश्चंस को लिख लीजिए, ठीक है? क्या दिया हुआ है questions? Three n minus two one plus two plus three plus dot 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 plus n तक है, ठीक है? डिवाइडेड बाय एन है, ओके? अब यहाँ पर देखेंगे तो ये थ्री एन है, ये माइनस टू। अब देखिए वन से लेके एन तक नेचुरल नंबर हो ना तो उसका सम का फॉर्मूला होता है n n plus one divided by two होता है, ठीक है? ये फॉर्मूला होता है और इन सब के डिवाइडेड बाई टू है इधर, सॉरी एन है, क्या है? एन है, मैं लिख लेता हूं एक बार, क्या है? एन। अब ये टू और ये टू कैंसल, ठीक है? बचा क्या? Three n minus n n plus one divided by ये एन, ये एन भी एन से कैंसिल हो गया, तो ये थ्री एन यहाँ माइनस से ये हो जाएगा माइनस एन, फिर यहाँ पर माइनस वन हो जाएगा। थ्री एन माइनस एन कितना हो जाएगा? टू एन और यहाँ पे माइनस वन हो जाएगा। तो टू एन माइनस वन कौन सा ऑप्शन है? तो ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट हो जाता है। तो इस तरीके से ये क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। ऐसे ही क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। आपका खूबसूरत सा चैनल है, उसको आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद। हेलो फ्रेंड, आपके सामने एक और क्वेश्चन लेकर आ गए हैं और ये क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है, बहुत ही ये तो आसान है। ये तो आप वीडियो को पॉज करके सबसे पहले ये क्वेश्चन को सॉल्व करिए और आपका आंसर पहले आ जाता है, तो ये आंसर जानने से पहले आप कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए क्वेश्चन क्या दिया है आपको, बोला है फाइंड आउट करने के लिए एस, बोला ना tenth term of an this AP ना, तो एस नहीं बोल रहा है, ए एन की बात कर रहा है, ए टेन की बात किया है, ए टेन के बात कर रहा है मतलब एन की वैल्यू टेन है, ठीक है। और इस एपी की बात कर रहा है तो इसमें ए की वैल्यू कितनी है फाइव और डी की वैल्यू कितनी है एट माइनस फाइव करेंगे तो आ गया थ्री।
आराम से इसको सॉल्व कर सकते हैं, बहुत ही आसान। अब देखिए ए टेन होता है तो क्या होता है? ए प्लस नाइन डी, ये तो शॉर्टकट लिख ही सकते हो डायरेक्ट। अब ए की वैल्यू कितनी है? Five plus nine into D की वैल्यू है थ्री, फाइव और नाइन थ्री या ट्वेंटी सेवन, और फाइव और ट्वेंटी सेवन को ऐड करेंगे तो हो गया थर्टी टू। थर्टी टू कौन सा आंसर है? ए ऑप्शन राइट है। तो इसी तरीके से आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं और ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हेलो फ्रेंड, आपके सामने एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आ गए हैं और ये क्वेश्चन क्या बोला है? देखो बोला है the sum of first sixteen term of an AP, मतलब इस एपी का कितना होगा। तो सिंपल सा बोला है कि एस सिक्सटीन आप बताओ इस एपी का, तो मैं यहाँ से आप देखोगे तो एन की वैल्यू तो कह रहा है सिक्सटीन बताओ, और यहाँ से इस एपी में अगर देखोगे तो पहला जो दिया रहता है वही ए होता है। क्या दिया पहला? टेन दिया है, और डी निकालने के लिए दूसरे वाले में से पहला वाला माइनस करते हैं तो डी की वैल्यू कितनी आ गई? Six minus ten minus four आ गया। अब आपको आसान है एस सिक्सटीन निकालना। पहले एस एन रहता तो क्या लिखते हैं? एन अपन टू ब्रैकेट में two A plus N minus one into D. अब देखिए रख दीजिए एस सिक्सटीन रख दिया, मतलब एन की जगह सिक्सटीन रखा तो यहाँ पे सिक्सटीन डिवाइड बाई टू हो जाएगा। यहाँ पे टू ए की वैल्यू कितनी है? टेन मल्टीपल में, प्लस एन की वैल्यू कितनी है? सिक्सटीन माइनस वन, और डी की वैल्यू कितनी है? माइनस फोर, इसलिए ब्रैकेट में लिख रहा हूँ, जब माइनस में रहे तो ब्रैकेट में लिख लेना। Sixteen divide by two eight हो गया, टू टेन जा ट्वेंटी हो गया, और यहाँ सिक्सटीन माइनस वन फिफ्टीन, ठीक है, यहाँ लिख लिया मैंने फिफ्टीन, और मल्टीपल है माइनस फोर के साथ, ठीक है। चलिए यहाँ तो एट हो गया, यहाँ ट्वेंटी है, ये प्लस माइनस क्या हो गया? माइनस फिफ्टीन फोर जा कितना हो गया? सिक्सटी। अब देखिए सिक्सटीन में से ट्वेंटी माइनस होगा तो क्या हो जाएगा? माइनस फोर्टी। अब माइनस फोर्टी में मल्टीपल करोगे तो एट फोर जा हो जाता है थर्टी टू, और एक जीरो लग गया और प्लस माइनस का मल्टीप्लीकेशन माइनस आ जाता है, मतलब minus three twenty. A option is the right answer. तो ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जानने के लिए, समझने के लिए हमारे चैनल को फॉलो करें। और इंपॉर्टेंट ये भी है कि ये हर चैप्टर क्लास टेंथ के हर चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ऐसे ही आपको मिलते रहेंगे। धन्यवाद।